Nefex. <laughs> Yeah.
So hello guys, Traction Docks में आप सभी का स्वागत है और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Honda Activa 7G के Sports Edition के बारे में और इस वीडियो में स्पेशली 160 सीसी वाले मॉडल के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपको 125 सीसी या 110 सीसी वाले वेरिएंट के बारे में जानना है या उसकी बाकी चीज़ों के बारे में जानकारी लेनी है ना, तो मेरी दूसरी वीडियोज़ देख सकते हो, उसमें मैंने आपको बता दिया है। इस वीडियो में स्पेशली 160 सीसी की बात होने वाली है, क्यों आएगी 160 सीसी की स्कूटी, इसके साथ साथ इसके आने का रीज़न क्या है, क्या इसकी प्राइसिंग होगी और इसी के साथ साथ बाकी चीज़ें, Top Speed, Mileage और स्पेसिफिकेशन और कौन से Colour Variants में आएगी, वो सारी चीज़ें। तो चलो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों में से हो सकता है रीज़न पूछो काफ़ी सारे लोग कि भाई एग्जैक्टली 160 सीसी में क्यों आने वाला है ये स्कूटर। होंडा के पास 110 और 125 सीसी के स्कूटर तो है ही ना, अब 160 सीसी लाने का क्या मतलब है। देखो गाइस, सबसे पहले ये आपको पता ही है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो होते हैं उनकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, जैसे ओला की 115 है मतलब उस छोटे से स्कूटर में ही, और होंडा की Top Speed 80 तक जाती है। माना ज़्यादातर लोगों को ज़रूरत नहीं है, मतलब 60-70 से ऊपर की स्पीड की भी ज़रूरत नहीं होती, मगर कुछ लोगों को जो स्पोर्ट्स के दीवाने होते हैं उन्हें परफॉर्मेंस से मतलब है कि उनकी भले ही उनकी स्कूटी वो लेके ना जाए कभी इतनी, लेकिन अगर 120 से ऊपर की स्पीड मिल गई तो वो उनको काफ़ी अच्छी लगती है। ऐसे ही लोगों के लिए होंडा टारगेट करेगा स्कूटर को। मैक्सी स्कूटर के ऐसा डिज़ाइन आपने देख लिया तो उसमें 160 सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा, एरोडायनामिक डिज़ाइन होगा पीछे आगे पीछे दोनों टाइप की तरफ आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिल जाएंगे पीछे, मतलब डुअल स्प्रिंग वाले हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिलेंगे, और अलॉय व्हील्स दोनों साइड है, आगे की तरफ डिस्क ब्रेक्स, पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक्स। हाँ, लेकिन 160 सीसी वाले में दोनों साइड डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। एबीएस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और अब इसकी बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। आपने देखा इतनी सारी चीज़ें दी है होंडा ने तो थोड़ा एक्स्ट्रा प्रीमियम तो चार्ज करेगा। अराउंड एक लाख पच्चीस से एक लाख पैंतीस हज़ार के बीच में इसकी प्राइसिंग होने वाली है, आपके स्टेट पर डिपेंड करती है। हाँ, ये Ex-Showroom Pricing है, ऑन रोड प्राइसिंग जो है वो डेफिनेटली इससे ज़्यादा होने वाली है, तो आपको शोरूम पे पता करना पड़ेगा जब ये लॉन्च हो जाएगी। देख सकते हो इसी तरह से छः Colour Variants में आएगी, रेड, ब्लू, ब्लैक, इसी के साथ साथ इसका दूसरा Colour Variant आता है कि येलो थीम में, वो वाइट, इसी के साथ साथ ग्रे। छः Colour Variants हो गए इसके। और आप देख सकते हो कुछ इसी तरह से डिज़ाइन है इसका। Mileage की बात करें तो अराउंड 45 किलोमीटर पर लीटर की Mileage दे गई है। Mileage इतनी कम है, मतलब जो अपनी स्टैंडर्ड Activa 110 या 125 सीसी वाली से, उसका ये रीज़न है इंजन ज़्यादा पावरफुल है तो फ्यूल ज़्यादा कंज्यूम करती है। हाँ, ज़्यादा फ्यूल कंज्यूम कर रही है, इसी वजह से Top Speed भी ज़्यादा है क्योंकि पावर वगैरह सारी चीज़ें ज़्यादा है इसमें। 120 किलोमीटर पर आवर की इसकी Top Speed मिल जाएगी आपको, तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। प्राइसिंग मैंने बता दिया आपको, Top Speed और Mileage वगैरह की चीज़ें बता दी, और भी चीज़ें आगे बताऊंगा। सबसे पहले फिर अब जैसे अभी Colour Variants की भी बात कर ही ली हमने, Launch डेट की भी बात कर लेते हैं गाइस। तो आपको पता है होंडा एक जापानीज़ कंपनी है, तो अपने स्कूटर्स पहले वो वियतनाम और ऐसे देशों में लॉन्च करती है। रिसेंटली 160 सीसी का ये नया जो वेरिएंट है वियतनाम में लॉन्च हुआ है, तो हम उसके मार्केट को देखते हुए एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अब ये इंडिया में भी आएगा, क्योंकि वहाँ भी अपने इंडिया की तरह लैंडस्केप होते हैं। हाँ, स्कूटर वहाँ पे जी सीरीज़ नहीं मिलती, लेकिन जो भी बाकी उसकी सीरीज़ है बाकी वहाँ पे इंडिया की तरह ही होती है, तो कुछ चेंजेस के साथ इंडिया में आ जाती है। इस तरह से देख सकते हो। आ, ये अंडर सीट स्टोरेज देख सकते हो, कुछ इस तरह से मिल जाएगा। कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताना। हाफ साइज हेलमेट रख सकते हो और इसी के साथ साथ जो है पूरा इंस्ट्रूमेंट पैनल आपको डिजिटल मिलेगा। होंडा की स्मार्ट की आपको इसमें देखने को मिल जाएगी, ये काफ़ी अच्छी बात है। अब Launch डेट की बात कर लेते हैं तो एक्सपेक्टेड Launch डेट है 2023 के एंड तक। हो सकता है थोड़ा सा और डिले हो जाए, लेकिन गाइस एक्सपेक्टेड है एक साल के अंदर तो आ ही जाएगी। ऐसा ही सीन है गाइस। इन, इन चारों में से कोई भी वीडियो देख लेना, अच्छी है, अच्छा लगे तो, और चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, फैमिली का ध्यान रखना, स्कूटी का डिज़ाइन देखते रहो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। हाँ, यहाँ पे चार्जिंग कर सकते हो आप।
Tell so watch me.